गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं? मैं sharda prasad। आज हम चैप्टर वन जैव प्रक्रम का अगला टॉपिक पादपों में पोषण पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पादप स्वपोषी होते हैं क्योंकि ये अपने भोजन का निर्माण स्वयं करते हैं। तो सभी हरे पौधे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा भोजन का निर्माण करते हैं। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में पत्ती में पाए जाने वाले हरित लवक में संपन्न होती है, यानी कि जो ये फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया होती है ये पत्तियों में संपन्न होती है। और पत्तियों में क्या होते हैं कि हरित लवक पाए जाते हैं जिनको क्लोरोप्लास्ट कहते हैं, और उसी क्लोरोप्लास्ट में एक पर्णहरिम वर्णक होता है, उसकी सहायता से ये क्रिया संपन्न होती है। अगला देखते हैं पत्ती की संरचना, यानी कि जो पत्ती होती है उसकी संरचना यानी उसके भाग कौन-कौन से होते हैं। तो यहाँ पर एक डायग्राम बना है, आप लोग देख सकते हैं। पर्ण आधार पत्ती का वह भाग है जिससे कोई भी पत्ती किसी शाखा से लगी होती है, तो उसको हम पर्ण आधार कहते हैं। दूसरा, पर्ण आधार से यहाँ तक का जो भाग है उसको पर्णवृंत कहते हैं। ये ग्रीन कलर का होता है जो पत्ती को बिल्कुल स्ट्रेट रखता है ताकि उस पर सूर्य का प्रकाश आसानी से पड़ता रहे। उसके बाद अगला देखते हैं कि ये पूरा एक भाग होता है, चौड़ा एरिया, जिसको पर्ण फलक कहते हैं, जो पत्ती का पूरा ग्रीन भाग होता है, पर्ण फलक कहते हैं। फिर इसमें देख सकते हैं कुछ इस तरह से यहाँ पे एक लंबी सिरा है जिसको यहाँ पे मध्य सिरा कहा गया। उसमें बहुत सारी शाखाएँ हैं जिनको सिराएँ कहते हैं, और इसके शीर्ष भाग को पर्णशीर्ष कहते हैं। तो इस तरह से एक पत्ती में निम्न भाग पाए जाते हैं। अगला है पत्ती की आंतरिक संरचना, यानी कि जो पत्ती होती है अगर उसका हम ट्रांसवर्स सेक्शन यानी अनुप्रस्थ काट काटते हैं तो हमें उसके अंदर निम्न भाग दिखाई देते हैं, जिसमें अगर हम देखें तो ऊपर और नीचे दो एक परती लेयर होती है, जिसमें ऊपर की ओर जो होती है उसको अपर एपिडर्मिस कहते हैं, यानी कि बाह्य त्वचा, और नीचे जो होती है उसको लोअर एपिडर्मिस कहते हैं। एपिडर्मिस के ऊपर एक लेयर होती है उसको क्यूटिकल का लेयर कहा जाता है, यहाँ पे देख सकते हैं। अपर एपिडर्मिस और जो लोअर एपिडर्मिस होती है उसके बीच के भाग को मीजोफिल कहते हैं, जहाँ पे, और मीजोफिल निम्न कोशिकाओं का बना होता है, जिसमें ऊपर की ओर जो होती है पैलिसेड टिश्यू होती है, खंभ ऊतक इनको कहते हैं, और इनमें क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है। जबकि नीचे की ओर कुछ गोलाकार टिश्यूज होते हैं जिनको स्पॉन्जी टिश्यू कहा जाता है, और इसमें बीच में वस्कुलर बंडल होते हैं जिसमें जाइलम और फ्लोएम होता है, जो खाद्य पदार्थ या जल के संवहन का काम करते हैं। अगला कि जो लोअर एपिडर्मिस होती है उसमें छोटे-छोटे पोर्स होते हैं, इन पोर्स को स्टोमेटा कहा जाता है और इसी के माध्यम से ये गैसियस एक्सचेंज करते हैं। अगला देखते हैं रंध्र या स्टोमेटा।
तो पत्ती के पृष्ठ पर छोटे-छोटे छिद्र पाए जाते हैं जो गैसीय विनिमय का कार्य करते हैं। इन छिद्रों को रंध्र या स्टोमेटा कहते हैं। यानी कि जो भी पत्ती होती है उसके अपर या लोअर यानी ऊपरी और निचले पृष्ठ पर छोटे-छोटे छिद्रों को क्या कहते हैं, स्टोमेटा या रंध्र कहते हैं। जो गैसीय विनिमय, गैसीय विनिमय मतलब कि जो वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड पत्तियों में पहुंच, पत्तियों के अंदर कोशिकाओं में पहुंचाते हैं, जबकि उनमें बने जो ऑक्सीजन गैस होता है उसको एटमॉस्फेयर में पहुंचाते हैं। अगला रंध्र की संरचना। तो यहाँ पे जो स्टोमेटा है इनकी आकृति कुछ इस प्रकार होती है, जिसमें यहाँ पे डायग्राम में दिया गया खुला रंध्र और दूसरा दिया गया बंद रंध्र। तो देख सकते हैं कि खुला रंध्र जो होता है ये द्वार कोशिकाओं का बना होता है, यानी कि जो रंध्र है जिसमें द्वार कोशिकाओं की जो अंतः लेयर होती है यानी अंतः भित्ति होती है वो थोड़ा सा चौड़ी होती है यानी मोटी होती है, जबकि जो बाह्य भित्ति होती है वो पतली होती है। इसमें केंद्रक पाया जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया और हरित लवक पाया जाता है, बाकी अन्य कोशिका अंगक भी पाए जाते हैं। इसके बाहर जो कोशिकाएं होती हैं उनको सहायक कोशिका कहते हैं। ठीक, अगला है रंध्र के कार्य। रंध्र पत्तियों के पृष्ठ पर पाए जाते हैं जो गैसीय विनिमय का कार्य करते हैं। तो गैसीय विनिमय मैंने अभी बताया कि रंध्र के माध्यम से जो एटमॉस्फेरिक कार्बन डाइऑक्साइड होती है जिसकी आवश्यकता फोटोसिंथेसिस में होती है, वो कार्बन डाइऑक्साइड इन्हीं रंध्रों के माध्यम से कोशिका में प्रवेश करते हैं। जबकि जो ऑक्सीजन गैस होती है जो फोटोसिंथेसिस के बाद बनती है वो ऑक्सीजन गैस भी इन्हीं रंध्र के माध्यम से एटमॉस्फेयर में पहुंचती है। तो इस तरह से गैसों का आदान प्रदान जो होता है उसे हम गैसीय विनिमय कहते हैं। अगला है कि रंध्र वाष्पोत्सर्जन में सहायक होते हैं, यानी कि वाष्पोत्सर्जन की जो प्रक्रिया होती है वो इसी के माध्यम से होती है। इस प्रक्रिया में क्या होता है कि पौधे जो अनावश्यक जल होता है उसका वाष्प के रूप में उत्सर्जन करते हैं, तो जिसे हम वाष्पोत्सर्जन कहते हैं। चलिए घनाकार रंध्र क्या है।